नमस्कार दोस्तों, मैं प्रियंका आप सभी का स्वागत करती हूँ अपने चैनल Swadist Recipe में। फ्रेंड्स, आज मैं आप लोग के साथ एक तो गुजिया की रेसिपी शेयर करूँगी जिसे मैंने बिना तले, बिना मैदा, बिना स्टफिंग के, बिना रोल किए और बिना घी के और ना तो मैंने मावा का भी यूज़ नहीं किया है तो मैंने बनाया है। और दूसरा मैं रोल बनाई हूँ। दोनों ही मिठाइयाँ बहुत ही टेस्टी बनी हैं और इसे मैं आप लोग के साथ शेयर करूँगी। बिल्कुल घर में अवेलेबल सामान से हम इसे बनाकर तैयार करेंगे। रिक्वेस्ट है आपसे कि अगर ये रेसिपीज़ आपको अच्छी लगे तो लाइक, शेयर, कमेंट करना नहीं भूलें। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लें मेरे सभी नए वीडियोज़ को देखने के लिए। चलिए सबसे पहले इंग्रेडिएंट्स देख लेते हैं इसके लिए। तो मैंने यहाँ पे लिया है हाफ़ लीटर मलाईदार दूध, यानी दूध पूरा मलाई वाला होना चाहिए। इसे मैंने ऑलरेडी बॉईल कर लिया है। और मैं ली हूँ हाफ़ कप मिश्री का पाउडर, हाफ़ कप मैंने लिया है ग्रेट किया हुआ कोकोनट, और यहाँ पर मैं ली हूँ एक कप सूजी यानी रवा, थोड़ा सा मैं ली हूँ पम्पकिन सीड्स और थोड़े से मैं मिक्स ड्राई फ्रूट्स ली हूँ। सबसे पहले एक पैन गरम करेंगे, इसमें हमें घी वगैरह कुछ नहीं डालना है, बस हम इसमें चॉप किए हुए ड्राई फ्रूट्स डाल देंगे, साथ में पम्पकिन सीड्स डाल देंगे और इनको ड्राई रोस्ट करेंगे दो से तीन सेकेंड तक। फ्रेंड्स, इन सारे ड्राई फ्रूट्स को मैंने ड्राई रोस्ट कर लिया है, आप देख सकते हैं। और इसमें अभी मैं डाल दूँगी एक कप रवा यानी सूजी, और इसे हम बस सेकेंगे, मतलब सूजी को ब्राउन होने तक नहीं रोस्ट करना है, बस हमें एक से दो मिनट तक बिल्कुल लो फ्लेम पे कंटिन्यूसली स्टर कर, करते हुए सूजी को बस सेक लेना है ताकि इसका कच्चापन जो है वो निकल जाए। इसमें हम डाल देंगे थोड़ी सी कुटी हुई इलायची और फिर हम उसके बाद इसमें ऐड करेंगे दूध। हमने यहाँ पे मिल्क पाउडर, मावा का यूज़ नहीं किया है इसके, और घी का भी यूज़ नहीं किया है, इसलिए इस गुजिया को और मिठाई को एक रिच टेस्ट देने के लिए हम इसमें मलाई वाला दूध ऐड करेंगे। तो मैंने दूध को पहले ही उबाल कर रख लिया था, पूरा अच्छा मलाई उस पर बैठा हुआ था, वही दूध मैं इसमें डाली हूँ जो कि मिठाई का टेस्ट इन्हेंस करेगा। मैं यहाँ पे डाल रही हूँ मिश्री का पाउडर, आप चाहे तो इसमें खांड भी डाल सकते हैं या फिर चीनी का पाउडर भी डाल सकते हैं या फिर साबुत चीनी भी डाल दें, वो भी इसमें मेल्ट हो जाएगा। अब इसको स्टर करते हुए पकाएंगे जब तक ये डो फॉर्म में आ जाए। तीन से चार मिनट में देखेंगे कि ये देखिए इस फॉर्म में आ गया है। अब इस स्टेज पे हम डाल देंगे थोड़ा सा फूड कलर। आपके पास अगर केसर है तो केसर वाला दूध भी इसमें डाल सकते हैं ताकि इसका कलर और भी ज़्यादा अच्छा आए। और इस तरह से फूड कलर डालकर मैंने इसे मिक्स कर दिया है। गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। अब एक परात में इस मिक्सचर को निकाल देंगे और, और हाथ से मसल कर इसे ठंडा होने देंगे एक से दो मिनट तक।
अब इस स्पैचुला की हेल्प से इसे थोड़ा सा फैला देंगे ताकि जो भी थोड़ा सा ठंडा हो जाए ये, और बिल्कुल ठंडा नहीं करना है इसे। अगर पूरा ठंडा करके गुजिया बनाएंगे तो गुजिया हमारी फट जाएगी, इसलिए थोड़ा सा गर्म में ही हमें गुजिया का शेप इसे देना है। अब देखिए क्या करना है, इस डो से हमें एक बॉल निकालना है। आप जिस भी साइज़ का गुजिया रखना चाहते हैं आप उस साइज़ के बॉल ले सकते हैं। मैं यहाँ पे बिना सांचे का गुजिया बना रही हूँ। अगर आपके पास सांचा है तो आप उसमें डाल के इस बॉल को भी बना सकते हैं। अब मैंने एक बॉल निकाला है मीडियम साइज़ का और हाथ पर उसे इस तरह से फैला ली हूँ पूड़ी की तरह, और इसके सारे माउथ को चारों तरफ से हम क्लोज करेंगे। आप चाहें तो इसे बेलन से भी रोल कर सकते हैं। ये देखिए इस तरह से धीरे सावधानी से इसके माउथ को क्लोज कर देना है। इसके अंदर मैंने कोई भी स्टफिंग नहीं डाली है क्योंकि ऑलरेडी इस मिक्सचर में मैंने सारे ड्राई फ्रूट्स, कोकोनट सब कुछ मैंने ऐड कर दिया है, तो इसका टेस्ट ऐसे ही आपको बहुत अच्छा लगेगा। इसी तरह से सारे गुजिया को बनाकर तैयार कर लेंगे। फ्रेंड्स, जैसा कि मैं आपको बताई थी वीडियो के स्टार्टिंग में कि मैं सेम इंग्रेडिएंट्स और सेम प्रोसेस से दो तरह की मिठाई बनाऊंगी आज। तो मैंने इस डो से आधे डो का गुजिया बना लिया है और आधे डो से मैं इसका रोल बनाकर, रोल वाला मिठाई बनाकर तैयार करूंगी। इसके लिए थोड़ा सा बस घी लेना है हमें हाथ पे और इस डो को अच्छे से मसल देना है एक बार, और एक बिल्कुल चिकना डो तैयार कर कर इसे रेक्टेंगल शेप दे देना है। इस तरह से हाथ से मैंने प्लेट में ही इसे शेप दे दिया है और इसका लुक बिल्कुल मार्केट वाला देने के लिए इस, इसके ऊपर मैं लगा रही हूँ ये सिल्वर वर्क। आप चाहे तो लगाएं, फिर स्किप भी कर सकते हैं। और थोड़ा सा इसे गार्निश करेंगे पिस्ता से, ग्रीन पिस्ता से, ताकि इसका लुक और टेस्ट और भी ज़्यादा इन्हेंस हो जाए। इसके ऊपर मैं पिस्ता डाल रही हूँ। आपको देखने में लगता होगा कि बिल्कुल मावा की तरह। जी हाँ दोस्तों, इसमें मैंने पूरा मलाईदार दूध डाला है, सब सारे ड्राई फ्रूट्स मैंने ऐड किया है, कोकोनट ऐड किया है, तो इसमें सूजी का टेस्ट जो है ना बिल्कुल मावा की तरह आ रहा है। इसलिए बहुत ही कम सामान में, कम खर्च में आप ये दो तरह का मिठाई बनाकर तैयार कर सकते हैं। ऑयल फ्री मिठाई है, sugar free मिठाई है और ये बहुत ही हेल्दी है, माउथ मेल्टिंग है और बनाने में भी कोई मेहनत नहीं है। आपको बस ये दस मिनट लगेगा इस मिठाई को बनाने में और आप इसे स्टोर करके भी हफ्ते भर तक रख सकते हैं। अभी मैं इसके रोल के पीसेस काट ले रही हूँ और इसे सेट करने के लिए फ्रिज में भी मुझे नहीं, नहीं रखना पड़ा है। और आप देख सकते हैं कितनी आसानी से कट रहा है। इसका जो टेक्सचर है बिल्कुल मावा की तरह यानी खोया की तरह लग रहा है। और दूसरी तरफ मैंने गुजिया के किनारे पे भी नाइफ से इस तरह से लंबे लंबे इस लाइन का मैंने कट लगा दिया है ताकि ये देखने में थोड़ा खूबसूरत लगे। और इसकी गार्निशिंग की है मैंने सिल्वर लीफ से, केसर से, पिस्ता से और रोज़ पेटल से। बहुत ही खूबसूरत लग रहा है ये देखने में। थोड़ा सा मैंने फूड कलर इसके ऊपर लगा दिया। दोनों मिठाई हमारी बनकर तैयार है। इसे मैं आपको तोड़ कर दिखाती हूँ जो मैं रोल बनाया था। ये देखिए बिल्कुल मावे का टेक्सचर है और टेस्ट भी बिल्कुल माउथ मेल्टिंग है।
मैं गुजिया भी आपको तोड़ के दिखाती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही टेस्टी हमारी गुजिया भी बनकर तैयार हुई है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये दोनों रेसिपी अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और अगर मेरे चैनल पे आप नए हैं तो सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल मत भूलिएगा। मैं बहुत ही आसान रेसिपी शेयर करती रहती हूँ मेरे आ, मेरे चैनल पे और अपने कमेंट्स भी ज़रूर शेयर कीजिएगा कैसी लगी आपको ये मिठाई। मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।